हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब channel पे। दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है, उत्तर प्रदेश आई टी आई का मेरिट सूची जारी कर दिया गया है और बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट था कि सर हमारा फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया, तो मेरिट लिस्ट कितना पर बना कि हमारा नाम नहीं आया मेरिट लिस्ट में। तो इसी वीडियो में हम दोस्तों इसी टॉपिक पे जानकारी आपको देने वाला हूँ, क्यों आपका नाम नहीं आया और यदि आपको किसी भी मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आता है तो क्या करना चाहिए, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ छोटी सी वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा और जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और आई टी आई से जुड़ी कोई भी आप जानकारी चाहते हैं तो नीचे आपको रेड कलर का बटन दिख जाएगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबा लीजिएगा और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिएगा। दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है, आई टी आई का भी हाल ही में फर्स्ट मेरिट सूची जारी कर दिया गया है, जिसका एडमिशन डेट का जो डेट था पहले तो पाँच था, लेकिन उसको बढ़ाकर आठ कर दिया गया है और जितने भी आई टी आई के एडमिशन अभी तक नहीं लिए छात्र वो ले भी चुके हैं, जो जो छूट गए थे वो भी ले चुके हैं। इसमें बात आती है कि फर्स्ट हमारा मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, तो यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज के लिए हमने फॉर्म फिलअप किया था और बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो प्राइवेट के लिए भी फिल किए थे। तो गवर्नमेंट का कितना बना है फर्स्ट मेरिट लिस्ट और यहाँ पर से जो प्राइवेट कॉलेज है उसका कितना बना है, तो इसी में हम बात करने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जैसे कि बात करें, बहुत सारे कॉलेज के माध्यम से भी फॉर्म फिलअप किए गए थे, जिनका यहाँ पर हम पहले से बात करते हैं गवर्नमेंट कॉलेज का। तो गवर्नमेंट कॉलेज का दोस्तों इस बार जो यहाँ पर परसेंटेज बना है, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि जो यहाँ पर एडमिशन जो फॉर्म भरा गया था आठवीं पास पर भी भरा गया और दसवीं पास पर भी फॉर्म फिलअप किया गया था, क्योंकि बहुत सारे ट्रेड ऐसे हैं जो कि आठवीं पास पर भी आते हैं और दसवीं पास पर भी ट्रेड आते हैं। तो यहाँ पर हम दसवीं के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए दसवीं का जिन लोगों का यहाँ पर परसेंटेज था, यहाँ पर पचासी से जिन लोगों का ऊपर था, उनका यह गवर्नमेंट कॉलेज में यहाँ पर अलॉट हुआ है। बाकी यहाँ पर जो लोग प्राइवेट कॉलेज के लिए किए थे उनका जो मेरिट बना है उनका अस्सी से ऊपर बना है, ठीक है। तो अस्सी से ऊपर वाले यहाँ पर प्राइवेट के लिए किए तो उनका नाम तो आ गया है, लेकिन जो गवर्नमेंट के लिए किए थे अस्सी से ऊपर है, लेकिन उनका अभी तक नहीं आया है। वही जो गवर्नमेंट के लिए अप्लाई किए थे पचासी परसेंट जिनका ऊपर था उनका अलॉट हो गया, मतलब कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट में उनका नाम आ चुका है। लेकिन यहाँ पर जो लोग प्राइवेट के लिए यहाँ पर चूज किए थे और उनका यहाँ पर पचहत्तर, छिहत्तर या अठहत्तर प्रतिशत था, उनका अभी तक नाम नहीं आया है। हो सकता है आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम आ जाए, देखते हैं जल्दी सेकेंड मेरिट लिस्ट भी जारी होने वाली है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात ये आती है कि यदि हमारा मेरिट लिस्ट में नाम ही नहीं आता है तो हमको क्या करना चाहिए। तो आप पहले तो वेट कर लीजिए, जो यहाँ पर मेरिट लिस्ट निकलता है, तीन मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, और इनमें यदि आपका नाम नहीं आता है तो आप जिस कॉलेज के लिए यहाँ पर जो कॉलेज आपने चूज किया था उस कॉलेज पे जाइएगा, वहाँ पे पता कीजिएगा कि यदि वहाँ पर मैनेजमेंट से पता कीजिएगा यदि वहाँ पर सीट खाली होती है तो आपको एडमिशन ले लिया जाएगा, ठीक है। मतलब कि एडमिशन आपको दे दिया जाएगा, एक छोटा सा फॉर्म फिलअप कराएंगे वहाँ पर और उसके अनुसार आपको एडमिशन दे देंगे, बाकी कोई भी दिक्कत नहीं होगी। लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज में यहाँ पर सीट कवर हो जाती है, प्राइवेट के लिए यह ज़्यादा बेहतर होता है। गवर्नमेंट कॉलेज में भी हो सकता है यहाँ पर सीट खाली होती है तो आपको एडमिशन मिल जाता है, बशर्ते आपके ऊपर डिपेंड है, आप जाके वहाँ से मैनेजमेंट से पता कीजिएगा और यदि वहाँ पर सीट खाली होती है तो आपको एडमिशन दे दिया जाएगा। बाकी दोस्तों कॉलेज के ऊपर है आपको एडमिशन देता है या नहीं देता, लेकिन यहाँ पर यदि मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाता है तो आपको एडमिशन मिलना ही मिलना है। यदि आइए आपके ऊपर निर्भर करता है कि मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है, हम एडमिशन लें या नहीं लें, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है। बाकी आपने फॉर्म फिलअप किया है तो एडमिशन के लिए फिलअप किया होगा। बाकी ये जो आज की आज की जानकारी थी इस प्रकार थी, जो कि प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज के बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं पूछ रहे थे कि हमारा एडमिशन फॉर्म फिलअप किए थे, मेरिट लिस्ट में नाम नहीं है तो कितना मेरिट लिस्ट बना है, तो इसी बारे में हम आपको इस वीडियो में जानकारी दिया है। बाकी दोस्तों ये थी आज की एक छोटी सी जानकारी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।